तो गाइस मैं हूँ अभी इस समय रिशी की मार्केट में और मैं जाने वाला हूं गाइस यहां से राम जूला और राम जूला के लिए मैंने यह करी थी ट्री जिसका किराया पजार से 10 रुपे का है गाइस ट्री में से उतनने के बाद मैं छला थोड़ा थोड़ी दूर पैद आगे की तरफ यहां पर जो एंजोई कर रहे हैं सारे लोग गंगा जी का सामने देखिए आप और चलते हैं उसी जगह पर और हम जो इसनान करेंगे पल्ली साइड में यहां पर गाइस राम जूला के बारे में लिखा हुआ है आप वीडियो रोक के पढ़ सकते हैं और सामन आप डेख सकते हैं काफी जो है जल कम आगा जी के अंदर फथट भी चमक रहें जूड़ा घंड़ा है और यहां राम जूलान करते हैं तो गाइस इस आन और इसनान करने के बाद अपने कपड़े जो है गाइस इस एस से बाधी और जो है एसे ही मैं लाया था Hasta तो जो है थो स्पीटिल में घाइस मेरे पापाजी की थोड़ी तबीद थराब है तो जो होस्पीटल में बहरती है रिस तो मैंने सोचा क्यों न क्यों एक बिलोग बना लिया जाए और गंगा जी भी नहीं आएंगे उधर से और देखिए आप ये पीछे मेरे सामने का वीव पॉइंट जो है ऐसा हो रहा है इतना सांदार हो रहा है आप याद करोगे संसाइट का टाइम हो रहा है यह देखिए और गंगा जी जो है कितने लोग ना रहे हैं आप सामने देख सकते हैं यह देखिए और इस समय वीव जो है इतना सांदार आ रहा है बहुत स देखी सकते हैं और आपको पल्ली साइड से मैं और दिखाऊंगा तो गाइस हम जो है यहां से निकलते हैं और तेल बगएरा देखते हैं बालों में डालने के लिए तो बाल अच्छे हो जाएंगे कापी वेकार हो रहे हैं तो चलते हैं यहां से निकलते हैं अब उपर की तरह कि गाइस यहां पर रेवर यह जादा होती है रिशी केसमें आप कभी भी आ सकते हैं और कर सकते हैं रिवर रैप्टिंग का आनन्त ले सकते हैं यह देख रहे हैं आप शाम न स्वाइब राम जूला यह देखिए गाइस और सूरज जो है छेप चुका है कासी ज़्यादा और चलते हैं आगे की ओर जो भी था आज की वीडियो में हमारी में इतना ही दिखा रहा था मैंने काफी लंबा वीडियो नहीं करा है तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आवस्य करें मिलते हैं आप लोगों से और नई वीडियो में तब तक के लिए हर हर महादेव